दोस्तों आप सबको पता है SSC GD की वैकेंसी निकाली गई है छब्बीस हजार से ज्यादा पदों पे, मैट्रिक पास वैकेंसी है। आप में से काफी सारे लोगों का ये कंफ्यूजन है कि इस तरह के फोटो अपलोड करना है कि इस तरह के फोटो को अपलोड करना है। मतलब क्या कि डेट वाला फोटो अपलोड करना है या बिना डेट वाला फोटो अपलोड करना है। ये सबसे ज्यादा क्वेश्चन आप लोगों के मन में बना हुआ है। मैंने जो प्रीवियस वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे फॉर्म को भरना है स्टेप बाय स्टेप, हालांकि मैंने उसमें कवर किया हुआ था कि कैसे फोटो अपलोड करना है, अच्छे से डिस्कस करके बताया हुआ था। जो आधिकारिक सूचना है उसके अकॉर्डिंग मैंने बताया हुआ था, जो SSC GD का नोटिफिकेशन उसमें दिया हुआ है कि किस तरह से फोटो अपलोड करना है, उस बेस में मैंने बताया था। लेकिन आप में से काफी सारे लोगों ने ये चीज नहीं समझ पाया। तो इस वीडियो में हम यही चीज डिस्कस करेंगे कि फोटो आपको किस तरह से अपलोड करना है, डेट वाला या बिना डेट वाला। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आप लोगों का काफी ज्यादा ये चीज कंफ्यूजन में है। तो चलिए हम इसके ऊपर में डिस्कस करते हैं और सबसे पहले आपको दिखाते हैं इसका जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है फोटो गाइडलाइंस को लेकर वो क्या है और जहां फॉर्म भर रहे हैं वहां पे क्या गाइडलाइंस दिया हुआ है। तो चलिए एक एक चीज को क्लियर करते हैं और ऑफिशियली सूचना के अकॉर्डिंग जानते हैं जानकारी को।
तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं एसएससी की ऑफिशियली वेबसाइट पे और अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे। पहले हम आपको जो है नोटिफिकेशन में जो जानकारी दिया हुआ है फोटो गाइडलाइंस को लेकर उसको हम बताते हैं। बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी दूंगा, बिल्कुल सही और साफ सुथरा जानकारी बताऊंगा, सब चीज यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। चौबीस नवंबर के डेट में जो नोटिफिकेशन आया हुआ है एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, इसमें जो है इसके रिगार्डिंग बात किया गया है कि फोटो आपका कैसा होना चाहिए। यहाँ पे आप देखेंगे तो पेज नंबर छत्तीस पे आपको ये नोटिफिकेशन में जानकारी दिया गया है। तो हम आ जाते हैं पेज नंबर छत्तीस पे और यहाँ पे हम आपको बताते हैं कि फोटोग्राफ के बारे में क्या जानकारी इन्होंने दिया हुआ है। फिर इन्होंने जो है एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है फोटो को लगा के कि एग्जाम्पल जो है ए, मतलब फोटो का कैसा होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है कि बीस से पचास के भी ये तो साइज है, कोई दिक्कत नहीं है, जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। और यहाँ लिखा गया है कि फोटोग्राफ का डायमेंशन भी ये होना चाहिए। और यहाँ पे ये भी बोला गया है कि आपका जो फोटोग्राफ होना चाहिए रिसेंट होना चाहिए। रिसेंट मतलब क्या कि हाल ही का खींचा होना चाहिए। कलर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए, मतलब जो है रंगीन फोटो आपको देना है। और not more than three month, मतलब तीन महीने से ज्यादा का ओल्ड नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे लिखा गया कि date of publication of the notice, मतलब जो है जिस दिन नोटिफिकेशन जारी हुआ है चौबीस तारीख से, उससे तीन महीना का ओल्ड का फोटो नहीं होना चाहिए, उसके अंदर का होना चाहिए, समझ रहे ना। तो ये गाइडलाइंस है। और साफ साफ ये भी लिखा गया है कि जो है विदाउट कैप, कोई टोपी नहीं पहनना होना चाहिए, कोई चश्मा वगैरह नहीं पहनना होना चाहिए। ये सब आप जो है आ, मतलब हटा के ही फोटो को खींचेंगे। फोटो के अंदर आपका जो है कंधा, शोल्डर, आपका कान जो है, चेहरा अच्छे से विजिबल होना चाहिए कि पहचान हो जाए कि हाँ आप ही हैं। अगर आपके फोटो में कोई देखे और सामने कोई आपको देखे रियलिटी में, तो आपका दोनों मैच होना चाहिए, सही से दिखना चाहिए कि हाँ आप ही हैं। तो ऐसा फोटोग्राफ का गाइडलाइंस है। यहाँ कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है कि फोटो के नीचे जो है आपको डेट यहाँ मेंशन करना है। यहाँ पे आप देखेंगे कहीं पे नहीं लिखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे जो है इन्होंने एनेक्सर थ्री दिया हुआ है। एनेक्सर थ्री में इन्होंने बताया हुआ है कि हम फोटोग्राफ का जो है क्या एक्सेप्ट करेंगे। तो हम चलते हैं एनेक्सर थ्री पे। एनेक्सर थ्री में जो है इन्होंने जानकारी जो है एक दिया हुआ है। आप यहाँ आएंगे नीचे में एनेक्सर थ्री, देखिए ये है एनेक्सर थ्री, नोटिफिकेशन में ये जानकारी दिया हुआ है। एनेक्सर थ्री बयालीस नंबर पेज पे आपको मिल जाएगा। यहाँ देखिए एक्सेप्टेबल फोटोग्राफ, इस तरह से फोटोग्राफ आपका है तो एक्सेप्ट करे जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। देख रहे हैं ना, बिल्कुल दोनों कान दिख रहा है साफ सुथरा, चेहरा बिल्कुल क्लियर है। कोई एक सिंगल बैकग्राउंड हो, अब यहाँ पे इन्होंने जो एक हल्का बैकग्राउंड लगाया हुआ है, आप सफेद बैकग्राउंड भी लगा सकते हैं, कोई एक सिंगल बैकग्राउंड जो हल्का हो, ठीक है ना। और यहाँ पे आप फोटोग्राफ को अटैच करेंगे। यहाँ देखिए, ये देखिए कितना क्लोज हो गया, यानी ये फोटो रिजेक्ट हो जाएगा अगर ऐसे लगाएंगे तो। ये टोपी पहन के लगाएंगे तो ये भी रिजेक्ट हो जाएगा। ये देखिए ब्लर हो जाएगा, एक्स्ट्रा कलर आ गया है, देख रहे हैं ना, तो ये भी आपका रिजेक्ट हो जाएगा। ऐसे देख रहे हैं ना, ये भी रिजेक्ट है, ये भी रिजेक्ट है। ऐसे लगाएंगे तो बिल्कुल रिजेक्ट हो जाएगा। कोई सेल्फी वाला इस तरह से ले लेके भेज देता है जिसमें चश्मा पहना हुआ है, तो ये भी रिजेक्ट हो जाएगा। बहुत ही स्मॉल हो गया है, देख रहे हैं ना, ये भी आपको रिजेक्ट हो जाएगा। ये उल्टा हो गया है, इस तरह से भी रिजेक्ट हो जाएगा। ऐसे भी आप देंगे तो रिजेक्ट हो जाएगा। ये बहुत छोटा हो गया, जो मतलब पूरा फ्रेम बना हुआ है उस फ्रेम में नहीं फिट हो रहा है, तो ये बहुत छोटा हो गया, तो ये भी आपका रिजेक्ट हो जाएगा। ये देख रहे हैं ना, विदाउट स्पेक्टिकल, यहाँ चश्मा लगाया हुआ है, तो ये भी आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये आपका सब रिजेक्ट हो जाएंगे अगर इस तरह से फोटो अपलोड करेंगे। लेकिन ये वाला क्या है आपका एक्सेप्टेबल है, मतलब इस तरह से फोटो आपको एक्सेप्ट करे जाएंगे। अब बात आती है डेट वाला के क्या है। देखिए डेट वगैरह कुछ नहीं मेंशन करना है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा। पहले क्या था कि ऐसा रूल था कि आपको जो है फोटो के नीचे यहाँ डेट मेंशन करना पड़ता था ऐसे, लेकिन अब ये रूल हट गया है। अब ये लोग क्या कर रहे हैं, सिर्फ आपसे डिक्लेरेशन करवा ले रहे हैं कि आपका फोटो जो है इसके बाद है। डिक्लेरेशन कहाँ करवा रहे हैं, तो फॉर्म भरते समय आपको जो है एक चीज पूछी जा रही है। आप आएंगे ना यहाँ पे फॉर्म भरते समय, तो यहाँ एक चीज पूछी जा रही है कि whether the photograph has been taken on या आफ्टर चौबीस अगस्त दो हज़ार तेईस, देख रहे हैं ना, तो आपको यहाँ पे यस कर देना है, ये आपको यस कर देना है। अगर आप गलती से भी यहाँ नो टिक कर दिए तो फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट होना तय है। अब आपको यहाँ पे बस ये डिक्लेयर कर देना कि हाँ मेरा फोटोग्राफ जो है चौबीस अगस्त दो हज़ार तेईस के बाद या उस दिन मैंने खींचा हुआ है, बस इतना आप जो है ये कर देंगे यस, तो आपका कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और फोटोग्राफ यहाँ पे आप इस पूरे फ्रेम में अच्छे से जो है लगाएंगे, आपका जो है इजिली जो है यहाँ पे एक्सेप्ट करे जाएंगे। तो ये आपका फोटोग्राफ का जो है गाइडलाइंस है, इसके अलावा कोई गाइडलाइंस नहीं है। पहले जो था, बहुत पहले जब वैकेंसी आई थी एसएससी की जीडी की, तो उसमें डेट मांगा जा रहा था कि नीचे आपको डेट होना चाहिए, कुछ इस प्रकार से मांगा जा रहा था ऐसे, लेकिन अब ऐसा नहीं मांगा जा रहा है, तो आप क्यों दीजिएगा, सीधी सी बात है। जब ऐसा मांगा ही नहीं जा रहा तो क्यों दीजिएगा, ऐसा आप दीजिए बिल्कुल ऐसे फ्रेश साफ सुथरा आपका जो है फॉर्म एक्सेप्ट करे जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि ये ऑलरेडी नोटिफिकेशन में जानकारी ऐसा दिया गया है। अगर अब आप जो है आ, अच्छे से यहाँ पे देते हैं फोटोग्राफ, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और बस यहाँ पे यस होना चाहिए, ध्यान रहे गलती से भी आप नो मत करिएगा वरना आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएंगे, समझ रहे ना। तो ये चीज आपको ध्यान देना, यहाँ यस रहेगा। बात आती है सिग्नेचर को लेकर। कई सारे लोग क्या करते हैं ना, सिग्नेचर जो है ना कैपिटल लेटर में लिख देते हैं। जैसे मान लीजिए आपका नाम सपोज जो है दीपक है, तो आप ऐसे किए दीपक, ऐसे देख रहे हैं ना, ऐसे आप जो सिग्नेचर किए, ये गलत प्रैक्टिस होता है, ऐसे आपका सिग्नेचर नहीं वैलिड होता है। सिग्नेचर आप कर रहे हैं तो एक बार आप जो है कलम रखे और ऐसे ऐसे सिग्नेचर कर दिए, आगे का जो है आपका कैपिटल रहेगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तो ऐसे प्रैक्टिस देखिए, यहाँ पे भी एग्जाम्पल देखिए कितना अच्छा इन्होंने सिग्नेचर किया हुआ है। तो एक अपना सिग्नेचर बना लीजिए अच्छे से, आप पढ़ने लिखने वाले बंदे लोग हैं आप लोग, तो सिग्नेचर एक अपना यूनिक होना चाहिए। ये नहीं कि आप <laughs> दीपक मान लीजिए आपका नाम है तो आप पूरा कैपिटल लेटर में ही दीपक यहाँ लिख रहे हैं, तो ये गलत प्रैक्टिस होता है, ऐसा सिग्नेचर एक्सेप्ट नहीं होते हैं। और साफ सुथरा सिग्नेचर आपको करना है। देखिए व्हाइट पे यहाँ पे ब्लैक या ब्लू इंक से आप सिग्नेचर दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और उसको स्कैन करके यहाँ लगाना है, देख रहे हैं ना, यहाँ व्हाइट है, बैकग्राउंड क्या है व्हाइट है, और ऊपर ब्लैक इंक से सिग्नेचर किया गया है। या आप जो है ब्लू इंक से भी सिग्नेचर कर सकते हैं, एक्सेप्टेबल होगा। तो ये आपका फोटो सिग्नेचर का गाइडलाइंस है। I hope आप लोग समझे होंगे। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं अवश्य जो है रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और मैं लगातार जो है एसएससी के ऊपर जो है सीरीज मैंने किया हुआ है कि कैसे फॉर्म को भरना है, वो प्रॉपर वीडियो आप देख लीजिएगा ना, तो आपको कहीं पे भी अटकना नहीं पड़ेगा, इजिली आप खुद से फॉर्म भर सकते हैं, इजिली भर सकते हैं। लेकिन आप प्रॉपर वीडियो नहीं देखते हैं। मैंने सिग्नेचर फोटो का ऑलरेडी गाइडलाइन जो है उस वीडियो में बताया हूँ कि कैसे फॉर्म भरेंगे, उस वीडियो में मैंने बताया हूँ, पूरा कवर करके बताया था, लेकिन आप लोग शायद नहीं देखे होंगे वहां तक, तो इसीलिए आप लोग को कंफ्यूजन हो गया होगा। जो लोग देखे उनको कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। लेकिन चलिए हमने जो है सोचा एक नया फ्रेश वीडियो ला देते हैं इसके ऊपर। तो ये था गाइडलाइंस फ्रेंड्स, I hope आप लोग समझे होंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
Audio Jungle.